अपने बच्चों को ठंड से बचाना और सर्दियों के मौसम में स्वास्थरकना घरवालों के लिए बड़ी मेहनत का काम होता है। आसी विशमें पर बताएंगे जर्शर में सरदियों के मौसम में बच्चों की डायट में शकरकन शामिल करना एक बहतर अपजय Allez ऐसा क्यूं है इसके बारे में विप्स्ताबएंने घॉय क्षब्चों की डायट में ऐसे टीज शामिल करना एक बड़ा चैलेंज है जिसमें केलशियम, सोडियम, आईरन, मेगनीशियम, फासफोरस और पोटेशियम जैसे मिनरल्स मौजूद है। वहीं अगर आफ स्वीप पोटेटो यानि की शकरकन की बात करें तो इस सबजी में ये सब ही मिनरल्स पाए जाते हैं। रूटीन डाइट में इसे शामिल करने से बच्चों का शारेरिक दिकास बेतर होता है। आम तोर पर आपने देखा होगा कि आजकल छूटे बच्चों में भी आखों की रोशनी से जुड़ी समस्या देखी जाती हैं। जिसे लेकर हर माबाप चिंतित रहते हैं। बता दें कि शकरकंद में पाये जाने बाला बीटा केराटी शरीर में विटामिक A पढ़ाता है। और इस विटामिक की वज़़े से आखें स्वस्थ रहते हैं। इसलिए बच्चों की डाइट में इस फूर को जरूर शामिल करें। दो से तीन साल तक के बच्चों में कबस की समस्या भी अब आम होती चली जा रही है। पेड़ साफ न होने की वज़़े से वो खाने पीने में रुची नहीं लेते। शकरकंद में मौझूज, डाइटरी थाइबर बच्चों में कबस की समस्या को दूर करता है। बच्चे चुकी छोटे होते हैं ऐसे में उनमें इम्म्यूनिटी भी कमजोर होती है मौसम के हिसाब से एड़्यस नहों पाने की वज़े से वे जल्दी बीमार भी पढ़ चाते हैं धंड से बच्चे को बचाने के लिए उन्हें स्वीट पिटर्टो जरूर खिलाएं इसमें मौजूर विटामिन E और C बच्चे को बीमार नहीं पढ़ने देते बच्चों की आदत होती है पूरे दिन धमा चौकडी मचाने की अगर वे थोड़ी देर खेल कर ही ठकान महसूस कर रहे हैं तो हो सकता है उनमें इनर्जी की कमी हो शकरकंद में मौजूर स्टार्च और विटामिन बच्चे को पूरा दिन एनर्जेटिक बनाये रखने में कारगर होते हैं साथ ही इसमें मौजूर प्रोटीन और मिनरल्स बच्चों की शारे रिक और मानसिक निकास में मदद करता है इसलिए बतोर पैरेंट आप इसे अपने नन्हे बच्चों की डेली डाइट में जरूर शामिल करें अगर आपको यह जानकारी पसंद आई तो हमारे फेस्बुक पेज पर लाइक करें और ह्यूच्प पर सब्सक्राइब करें शुक्रिया सच जहीद और दमदार भी गाओं कजबा शेहर नगर रुख न पाए कोई खबर असर भी असरदार भी खबर भी सरोकार भी ललूराम.com सच कहेंगे ललूराम